Welcome to our YouTube channel Mathematical Beam. आज का हमारा टॉपिक रहेगा एग्जाम्पल्स ऑफ एक्सरसाइज 5.2। आज हम एग्जाम्पल्स करने वाले हैं एक्सरसाइज 5.2 से रिलेटेड, जो कि डिवाइजर फंक्शन और सिग्मा फंक्शन के ऊपर बेस्ड है। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल की स्टेटमेंट गिवन है, फाइंड द डी ऑफ 630। आपको क्या करना है, एक डी सिक्स थर्टी भी निकालना है और प्लस सिग्मा सिक्स थर्टी भी निकालना है, मतलब 630 की इमेज निकालनी है डिवाइजर फंक्शन के अंडर भी और सिग्मा फंक्शन के अंडर भी। यानी हमें टोटल डिवाइजर्स देखने हैं 630 के कितने हैं और उनका सम देखना है कि कितना आ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये पता है कि 630 जो है नॉन यूनिट नंबर है और जब भी नॉन यूनिट नेचुरल नंबर हो तो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अलजेब्रा कहती है कि उसे आप प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में तोड़ सकते हो। तो 630 को हमने प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में तोड़ना है, तो 630 को हमने लिख दिया तिरसठ गुणा में 10। ठीक है, तिरसठ हो गया सात इंटू में नौ, यानी सात इंटू में थ्री स्क्वायर और टेन हो गया है टू इंटू में फाइव। ठीक है, अब हमने फॉर्मूला किया था कि जो डिवाइजर फंक्शन के अंडर किसी भी नेचुरल नंबर की जो नॉन यूनिट हो उसकी इमेज क्या होती है, जो जो प्राइम्स हैं उन सभी की पावर में एक एक बढ़ा दो और सबको क्या कर दो मल्टीप्लाई। यानी सेवन की पावर कितनी है वन, कहते हैं कि एक बढ़ा दो। ठीक है, नेक्स्ट थ्री की पावर कितनी है टू, एक बढ़ा दो यानी टू प्लस वन, then to की पावर वन, एक बढ़ानी है that is one plus one, five की पावर वन है, एक बढ़ानी है यानी वन प्लस वन, उन सबको मल्टीप्लाई करना है। तो सोल्व कर सकते हो गया टू, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा थ्री, ठीक, ये हो जाएगा टू इंटू में ये हो गया टू, तो ये आंसर आ जाएगा कितना चौबीस। ठीक है, तो ये चौबीस आ गया। अब नेक्स्ट, अब हमें इसी की इमेज निकालनी है, लेकिन किसके अंडर, सिग्मा फंक्शन के अंडर। तो क्या कह रहा था, जो पहले प्राइम है उसके जितने भी डिवाइजर्स हैं उसको ऐड कर दो। ठीक है, उसका फॉर्मूला था P one raise to the power K one plus one minus one divided by P one minus one and so से लेकर के जितने प्राइम्स है that is P R raise to the power K R plus one minus one divided by P R minus में वन। ठीक है, तो यानी क्या है सेवन की पावर, कहता है कि के वन प्लस वन यानी सेवन की पावर होगी टू, माइनस में कहता है कि वन, सेवन की पावर टू होगी उनचास, उनचास माइनस में एक हो गया है अड़तालीस। बाय में कहता है कि पी वन माइनस वन यानी सेवन माइनस वन कितना हो जाएगा सिक्स। Then कहता है कि पी टू की पावर के टू प्लस वन यानी थ्री का क्यूब सत्ताईस, सत्ताईस में से एक घटा दो यानी हो गया छब्बीस। पी टू माइनस वन यानी हो गया टू। Then कहता है कि पी थ्री की पावर के थ्री प्लस वन यानी टू का स्क्वायर यानी फोर, फोर माइनस में एक थ्री हो गया है, बाय में टू माइनस वन वन हो गया है। ठीक है, Then हो गया पाँच, पाँच की पावर एक बढ़ा दो, यानी कितना हो गया पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस माइनस एक चौबीस हो गया, और बाय में कहते हैं कि पी वन माइनस एक यानी चार, ठीक है। अब आपको इसको सोल्व करना है, चार और ये गया छह पर, छह से छह कट गया है और ये हो गया दो इंटू में तेरह। आप इसको सोल्व कर सकते हो, ये आ जाएगा थर्टी नाइन इंटू में फोर्टी एट। तो ये जो है इमेज आ गई है किसकी, 630 की, यानी जितने भी डिवाइजर्स होंगे ना 630 के, ये उनका क्या है, सम आ गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है, next example is given, find all n, find all n such that their image under divisor function is 10. Hence find the, hence find the least such value of n, the least such value of n. क्या कह रहे हैं, कहते हैं कि सबसे पहले वो n निकालो जिसके जो टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर, जब आप गिनने बैठोगे आपको गिनती में कितने मिलेंगे, 10, ठीक है। सेकंड कहता है कि सबसे छोटा n निकालो कि उसके डिवाइजर्स कितने होंगे, 10। हमने ये देखा था कि जो डिवाइजर फंक्शन है वो 1 1 नहीं है, यानी डिफरेंट एलिमेंट की सेम इमेज आ सकती है, मतलब डिफरेंट एलिमेंट के सेम नंबर ऑफ डिवाइजर्स आ सकते हैं, मतलब काउंटिंग में total number of divisors same आ सकते हैं, ठीक है। कहते हैं कि एक तो आपको सभी एन निकालने जिसका जो डिवाइजर्स हैं वो कितने आने चाहिए, 10। फिर कहते हैं कि उन सभी नंबर्स में से सबसे, सबसे छोटा नंबर निकालना है जिसके टोटल डिवाइजर हमारे कितने हो, 10, ठीक है। अब हमें पता है कि एन जो है 1 नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एन 1 हो गया तो हमें पता है कि इसका एक ही डिवाइजर है, यानी इसकी एक, अ, इमेज आएगी किसके अंडर, डिवाइजर फंक्शन के अंडर, जबकि इमेज कितनी दी हुई है, 10। तो यानी एन 1 नहीं हो सकता, यानी एन नॉन यूनिट हो गया, ठीक है। और एन अगर नॉन यूनिट नेचुरल नंबर हो तो, अ, जो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अलजेब्रा है कहते हैं कि उसे आप प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में तोड़ सकते हो। तो एन को हमने प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में तोड़ दिया। Suppose P one raise to the power alpha one, P two raise to the power alpha two and suppose P K raise to the power कितनी मान ली हमने, अल्फा के। अब हमें क्या निकालनी है इसकी इमेज, किसके अंडर, डिवाइजर फंक्शन के अंडर। तो डिवाइजर फंक्शन के अंडर इमेज क्या होती है, कहते हैं कि सभी पावर्स में एक एक बढ़ा दो और उन सबको क्या कर दो, मल्टीप्लाई। तो सभी पावर में एक एक बढ़ा दिया और उन सबको क्या कर दिया, मल्टीप्लाई। अब कहते हैं कि इसके तो टोटल डिवाइजर कितने हैं, 10, यानी ये 10 आ गया, ठीक है। तो डीएन जो है this is equal to alpha one plus one, alpha two plus one, alpha plus one हो गया। इन सबकी product this is equal to कितनी चाहिए हमें, 10 चाहिए। अब ये देखो जो अल्फा आईज हैं या तो जीरो होंगे, जीरो कब होंगे, जब वो प्राइम ही नहीं होगा उसके अंदर, ठीक है, या फिर क्या होंगे, जीरो से बड़े होंगे, मतलब पॉजिटिव नंबर्स हो सकते हैं, मतलब आप कह सकते हो नॉन नेगेटिव इंटीजर्स हैं।
ठीक है, अब हमें पता है कि टेन को दो नो, आपको दो नॉन नेगेटिव इंटीजर्स की प्रोडक्ट में लिखना है, तो टेन को आप टू इंटू में फाइव लिख सकते हो, ठीक है, या फिर आप क्या लिख सकते हो वन इंटू में टेन, ठीक है, या इनका ऑर्डर चेंज हो सकता है, मतलब पहला पांच हो जाए दूसरा दो हो जाए, या फिर पहला दस हो जाए और जो है दूसरा वन हो जाए, ठीक है, ये भी हमारे पास कितना आ जाएगा टेन। यानी आप देख रहे हो कि जस्ट ये कितने फैक्टर्स प्रोडक्ट हो रहे हैं, दो फैक्टर्स, मतलब बाकी कोई जो अल्फ, अल्फा वन और अल्फा टू तो आ रहे हैं, यानी अल्फा थ्री जीरो आएगा, अल्फा फोर जीरो आएगा, इस तरीके से अल्फा are भी जीरो आएगा। ओनली कितने प्राइम्स यूज होंगे, दो ही प्राइम्स यूज होंगे, क्योंकि दो ही फैक्टर बन रहे हैं, ठीक है। तो मान लिया अल्फा थ्री और मतलब यहाँ से क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, अल्फा थ्री से लेकर के अल्फा are तक सारे ही क्या आ गए, जीरो आ गए, ठीक है। तो आपके जस्ट यही प्राइम बच गए, मतलब जो यही फैक्टर बच गए, alpha one plus one into alpha two plus में one, this is equal to ten. तो ये केस हो सकते हैं कि अल्फा वन प्लस वन दो हो जाए और अल्फा टू प्लस वन कितना हो जाए, टेन हो जाए, फाइव हो जाए। या फिर हो सकता है अल्फा वन प्लस वन कितना हो जाए, वन हो जाए और अल्फा टू प्लस वन कितना हो जाए, टेन। या फिर इसका ऑर्डर चेंज हो सकता है, मतलब alpha one plus one five, alpha two plus one two, alpha one plus one one और अल्फा टू प्लस वन कितना हो सकता है यहाँ टेन और ये कितना हो सकता है वन। तो इस केस से अल्फा वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन और अल्फा टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर। इस केस से अल्फा वन कितना आ जाएगा जीरो और इस केस से अल्फा टू कितना आ जाएगा टेन आ जाएगा। या इसका चेंज हो सकता है, मतलब अल्फा टू फोर आ जाए, सॉरी अल्फा टू वन आ जाए, अल्फा वन फोर आ जाए, अल्फा वन जो है टेन आ जाए, टेन ही नहीं यहाँ नाइन आएगा, टेन माइनस में एक नाइन, अल्फा वन नाइन आ जाए, अल्फा टू क्या आ जाए फोर। मतलब आपका जो एन था वो था P one raise to the power alpha one, P two raise to the power alpha two, बाकी तो सारे जीरो हैं। यानी एन जो है this is equal to P one raise to the power alpha one into में क्या बन गया P two raise to the power alpha two. तो एन की फॉर्म देखो क्या बनेगी, एन की फॉर्म बनेगी, पहले सेकंड केस करते हैं, P1 की पावर कितनी होगी, this is equal to nine, ठीक है। मतलब इन जनरल हमने कोई भी प्राइम मान लिया, या तो P1 आएगा, अगर P1 कब आएगा जब अल्फा टू प्रेजेंट होगा, ठीक है, ऑब्वियस है कि एक ही प्राइम इंक्लूड होगा, ठीक है। अगर आप यहाँ जो है अल्फा वन की वैल्यू नाइन ले रहे हो तो यहाँ पर क्या आ जाएगा P1 आ जाएगा। अगर अल्फा वन जीरो ले रहे हो तो यहाँ P2 की पावर कितनी आ जाएगी नाइन, मतलब एक प्राइम नंबर आएगा और उसकी पावर क्या आएगी नाइन। दूसरी फॉर्म क्या आ सकती है, एक प्राइम की तो पावर क्या हो जाए वन हो जाए और दूसरे जो प्राइम बचे हैं मान लो क्यू नाम दे दिया या P1 P2 नाम दे रहे हैं, P1 की पावर वन हो जाए और P2 की पावर कितनी हो जाए फोर हो जाए। मतलब आप कह सकते हो ये हो सकता है कोई भी प्राइम P इसकी पावर वन और जो दूसरा प्राइम है उसकी पावर कितनी है चार। आप चेक कर सकते हो प्राइम की पावर नाइन, इसके डिवाइजर्स कितने मिलेंगे, पावर में हमें पता है कि एक इंक्रीज करना है तो ये कितना हो गया टेन हो गया, इसमें पावर में एक इंक्रीज करोगे टू और इस पावर में एक इंक्रीज करोगे फाइव, प्रोडक्ट करोगे कितना आएगा टेन, यानी इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स कितने मिलने वाले हैं एन, यानी जिसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर 10 हो तो वो या तो इस टाइप का होगा, ठीक है, या फिर होगा P Q raise to the power 4 होगा, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो Q P raise to the power 4, order change कर सकते हैं हम, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं कि सबसे छोटी वैल्यू निकालनी है किसकी, एन की। अब हमें सबसे छोटा प्राइम पता है कि कौन सा होता है, 2 होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो प्राइम है वो कौन सा होता है, 3 होता है, ठीक है। एक तो तरीका ये है कि एक 2 की पावर 9 और ये बन जाए 2 इंटू में 3 की पावर 4, या फिर हो सकता है 3 की पावर 9, ठीक है, 3 इंटू में 2 की पावर 4 हो सकता है, ठीक है। अब देखो ऑब्वियस है कि 3 की 9 तो सबसे छोटा है नहीं, हमें सबसे छोटा एन निकालना है, तो ये तो ऑप्शन कट गया। इन तीनों में से कोई एक आंसर आएगा क्योंकि बाकी जितने भी आंसर आएँगे वो इनसे बड़े ही आएँगे, ठीक है। तो आप चेक कर सकते हो इन सब में से छोटा I think ये है, that is 16 into में 3, यानी कितना हो जाएगा 48। तो सबसे छोटा एन सच that जो इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर 10 हो वो एन कौन होगा, 48 होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है एग्जाम्पल नंबर थर्ड। क्या कह रहे हैं, prove that, prove that sum of the divisors of n, उनका लॉग मतलब डिवाइजर्स का इमेज अंडर लॉगरिथमिक फंक्शंस, ठीक है, और उनका सम, ठीक है, यहाँ डी आएगा, this is equal to one by two times of total number of divisors of n. ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो आप देखो कैसे प्रूव करोगे। सबसे पहले तो इसका हम मीनिंग समझते हैं। जैसे 6 का एग्जांपल ले लिया तो इसके डिवाइजर्स निकालिए 1 2 3 और ये हो गया 6। कहते हैं कि जो भी डिवाइजर्स आए ना उन सभी का लॉग ले लो, यानी log 1 plus log 2 plus log 3 plus log 6। कहते हैं कि इन सबको ऐड कर दो, ऐड कर दिया। ये जो आंसर है this is one by two times of D N, that is D of 6, यानी one by two times of कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 4, यानी कितना आंसर आएगा इसका, 2 आंसर आने वाला है, ठीक है। आप लोग चेक भी कर सकते हो कि इसका आंसर 2 आएगा। तो देखो मान लो कि एन के डिवाइजर्स जो हैं वो टोटल कितने हैं, के डिवाइजर्स हैं, तो हमें प्रूव करना है जो लॉगरिथमिक के अंदर इमेज होगी किसके डिवाइजर फंक्शंस की, उन सबका जो सम है this is equal to क्या आना चाहिए, one by two times of total number of divisor of n, यानी वन बाय टू के प्रूव करने हैं। अब हम लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड जो है this is equal to total जो डिवाइजर है एन के उनके इमेज अंडर लॉगरिथमिक फंक्शन।
तो टोटल डिवाइजर को हमने नाम दे दिया, पहले डिवाइजर को हमने डी वन नाम दे दिया, जो दूसरा डिवाइजर है डी टू, तीसरे डिवाइजर को डी थ्री, इस तरीके से जो लास्ट वाला डिवाइजर है उसको नाम दे दिया डी के। जैसे ये है डी वन, ठीक है, ये डी टू और ये हो गया डी थ्री और ये हो गया इसका डी फोर, ठीक है। तो हमने सभी डिवाइजर्स को नाम दे दिया D one, D two, D three, D K. तो इसका मतलब क्या हो गया, कहते हैं कि सभी डिवाइजर्स का image under logarithmic function that is log D one, log D two, log D three से लेकर के कहाँ तक आ गई है, log ऑफ डी, सही है, ये आ गया। लेकिन अब हमें पता है कि अगर d divisors होता है n का तो n by D भी इसका क्या होता है, डिवाइजर। देखो n by D निकालो, इस केस में कितना आ जाएगा, six three two one, n कितना है छः, d अगर वन है तो n by D छः, ये तीन, इसके करस्पॉन्डिंग दो, इसके करस्पॉन्डिंग कितना आएगा वन। देखो डी आईज को या n by D eyes को, टोटल क्या है, सेम ही है, जस्ट ऑर्डर चेंज हुआ है। जैसे D four D one N by D one के बराबर है, D three N by D two के, D two N by D three के, और जो डी वन है this is N by में डी फोर है। तो आप इसकी इमेज लो या इसकी इमेज लो लॉगरिथमिक के अंडर और उन सबको ऐड करो, आंसर सेम ही आने वाला है क्योंकि नंबर सेम है, ठीक है। और एडिशन जो है वो कम्यूटेटिव होल्ड करती है, तो आप किस तरीके से भी ऐड करो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यानी इनका सम या फिर एन बाई डी वन का सम, मतलब plus log of n by D two plus log of n by D three and so log of n by D K, answer क्या आने वाला है, सेम, ठीक है। ये आंसर आ जाएगा सेम, यानी ये बन जाएगा log m by n का फॉर्मूला पता है, log m minus में log n that is log D one, ये हो गया log n minus में log D to, ठीक है। नेक्स्ट हो गया log n minus में log of D three and so ये क्या बन जाएगा log n minus में log of d के। तो देखो log n log n log n कितनी बार ऐड हुआ है, जितने डिवाइजर्स थे, डिवाइजर कितने थे के, यानी के टाइम तो बन गया किसका, log n का, माइनस में कॉमन क्या आ गया है log D one plus log D two से लेकर के कहां तक हो गया है log of d के, यानी ये बन गया है this is equal to k log n minus में summation log of d d divides n। तो ये इस साइड आ जाएगा, तो ये कितना बन जाएगा two times of summation log of d d divides n, this is equal to k log n, ठीक है। अब के टू को उठा के यहाँ ले आओ, यानी ये वन बाय टू हो गया। अब के क्या था, टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर, यानी आंसर कितना आ गया वन बाय टू के log of n. हमें आंसर क्या चाहिए था, वन बाय टू के नहीं चाहिए था, हमें आंसर चाहिए था one by two D N, और यहाँ log n भी आएगा, log n भी आएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यानी हमें यहाँ चाहिए था वन बाय टू के log n, तो ये इसका क्या हो गया है, आंसर आ गया। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है, और नेक्स्ट एग्जाम्पल है एग्जाम्पल नंबर फोर। क्या कह रहे हैं, अगर एन नॉन यूनिट हो, अगर n non unit natural number हो, this is not prime, not prime. हमें पता है कि नॉन यूनिट हो प्लस नॉन प्राइम हो तो एक ही केस बचा, यानी एन क्या दिया हुआ है आपको, कंपोजिट। तो हमें प्रूव करना है कि जो इसकी इमेज होगी एन के सिग्मा फंक्शन के under, this is strictly greater than n plus में स्क्वायर रूट ऑफ एन, ये हमें प्रूव करना है, सही है। अब एन वन से बड़ा दिया हुआ है, यानी यूनिट भी नहीं है, प्राइम भी नहीं है, यानी यहाँ से हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं n is a composite number, n is a composite number, ठीक है। कंपोजिट है तो इसे आप दो नंबर्स की प्रोडक्ट में तोड़ सकते हो जो ना तो वन के बराबर होंगे और ना ही एन के बराबर, ठीक है, सेम ये, ठीक है। अब बी और सी में रिलेशन हो सकता है, या तो बी सी से छोटा होगा या बी सी के इक्वल भी हो सकता है या बी सी से बड़ा भी होगा। हमने मान लिया जो बड़ा है उसको नाम दे दिया सपोज बी और जो छोटा है उसको नाम दे दिया सी, मतलब ये होल्ड कर रहा है C is less than equal to B less than N, suppose हमने ये मान लिया, ठीक है। अब आप देखो इसके डिवाइजर एन को एक तो हमें पता है कि वन डिवाइड करता है, कोई भी नंबर वन से डिविजिबल है, ठीक है, और खुद से भी डिविजिबल होगा, एन की वैल्यू वन तो है नहीं कि उसका एक ही डिवाइजर मिले, तो इसका वन भी डिवाइजर है, इसका एन भी डिवाइजर है। अब नंबर प्राइम नहीं है, प्राइम होता है तो उसके दो ही डिवाइजर होते हैं, या तो वन या फिर खुद। अब नंबर प्राइम नहीं है, यानी नंबर कैसे कंपोजिट, कंपोजिट होने का मतलब उसका आपको एक प्रॉपर डिवाइजर भी मिलेगा, ठीक है। प्रॉपर मतलब ये ना तो वन है ना ही एन के बराबर, तो हमने ले लिया जो बड़ा है सपोज यानी बी, इसके आपको बी और सी के भी आगे फर्दर प्रोडक्ट करोगे तो और भी ये टूट जाएगा, मतलब और भी डिवाइजर मिल सकते हैं। यानी कहने का मतलब क्या हुआ, अगर नंबर कंपोजिट है तो आपको मिनिमम कितने डिवाइजर्स मिलने वाले हैं, तीन डिवाइजर मिलने वाले हैं। तीन से ज्यादा बेशक हो सकते हैं लेकिन मिनिमम तीन होंगे, क्योंकि दो तो उसी केस में आता है जब वो नंबर क्या होता है, प्राइम। तो प्राइम तो है नहीं, यानी जो इसके डिवाइजर्स है वो दो नहीं हो सकते, यूनिट भी नहीं है यानी इसके डिवाइजर एक भी नहीं हो सकते, एक भी नहीं हो सकते, दो भी नहीं हो सकते, मतलब दो से बड़े यानी मिनिमम कितने होंगे, तीन होंगे, तीन से ज्यादा बेशक हो सकते हैं। तो यानी डिवाइजर्स का जब सम करोगे तो उसमें एक डिवाइजर तो हमें पता है कि वन आने वाला है, एक एन, इसके अलावा भी एक नंबर आएगा जो ना तो वन के बराबर है ना ही एन के बराबर, ये मान लिया जो ये बी है, ठीक है। तो यानी इससे बड़ा भी आ सकता है और इसके इक्वल भी आ सकता है। जो सिग्मा एन है this is greater than equal to one plus N plus में बी। अब आप ये चीज देखो, जो c है, c is less than equal to क्या है, b, यानी n is less than equal to क्या हो जाएगा, b, और c ये b स्क्वायर हो गया, मतलब n is less than equal to b square हो गया। तो यानी square root of n this is less than equal to क्या आ गया, b, यानी b बड़ा है या इक्वल है किससे, स्क्वायर रूट ऑफ n से, यानी b बड़ा है, b की जगह तो लिख देंगे this is greater than equal to square root of n, बाकी टर्म एज इट इज, ठीक है। अब ये नंबर हमें पता है कि स्ट्रिक्टली बड़ा होगा किससे, n प्लस में रूट एन, क्योंकि ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, पॉजिटिव चीज में से वन घटाओगे ऑब्वियस है कि जो बड़ा वाला नंबर है, मतलब ये जो चीज है वो इससे क्या मिलेगी आपको, बड़ी मिलेगी। मान लो इसका आंसर पाँच है तो ये पाँच प्लस छः हो गया, तो छः ऑब्वियस है कि पाँच से क्या होगा, बड़ा। यानी आप दोनों को मिला करके कंक्लूजन निकाल सकते हो, जो सिग्मा एन है वो स्ट्रिक्टली बड़ा आ जाएगा किससे, एन प्लस में रूट एन से, ठीक है। तो ये था फोर्थ एग्जाम्पल, ठीक है। तो देखो इसको हम कैसे प्रूव करेंगे। तो मान लो टोटल जो डिवाइजर्स हैं, टोटल डिवाइजर एन के सपोज के हैं, उनको नाम दे दिया suppose D one, D two, D three से लेकर के कितना दे दिया, डी के, ठीक है। अब हमें पता है कि डी वन डिवाइजर है तो एन बाई डी वन भी डिवाइजर है, जैसे कि हमने पहले एग्जाम्पल भी किया है, एन बाई डी टू भी एग्जाम डिवाइजर है, एन बाई डी थ्री भी डिवाइजर है और एन बाई डी के भी इसका क्या है, डिवाइजर है। मान लो जो लेफ्ट साइड है, that is जो लेफ्ट साइड है उसको हमने पी नाम दे दिया, तो P is product of D divide N, D raise to the power D plus में एन बाई डी। यानी इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका मीनिंग हुआ कि डी वन की पावर होगी D one plus N by D one और डी टू की पावर कितनी होगी, डी टू प्लस में एन बाई डी टू, ठीक है। एंड सो कितना हो जाएगा, डी के की पावर डी के प्लस में एन बाई डी के, ठीक है, ये हो गया। This is equal to D one की power D one plus N by D one, D two की power D two, this is equal to this. अब हम पी को ऐसे भी लिख सकते हैं, this is product N by D, ठीक है, और एन बाई डी प्लस में डी। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि जो एन बाई डी आईज है वो किसी ना किसी डी जे के बराबर जरूर मिलेगा आपको, ठीक है। अब डी को एन बाई डी को, यानी डी की जगह हम एन बाई डी रिप्लेस कर दे, डी की जगह एन बाई डी, डी की जगह एन बाई डी, तो ये तो हो जाएगा N by D raise to the power N by D, और ये कितना हो जाएगा, this is, uh, ये हो जाएगा डी। एग्जाम्पल से समझते हैं फिर से, छह ले लिया, डिवाइजर्स हो गए वन टू थ्री सिक्स, ठीक है, एन बाई डी हो गया सिक्स थ्री टू वन। क्या कह रहे हैं, पहले कह रहा था कि डी वन की पावर कितनी, D one plus N by D one, यानी वन की power D one, D one मतलब वन प्लस में N by D one, N by D one कितना है छह, ठीक है। कह रहा है कि इनटू में two raise to the power D two raise to the power D two plus में N by D two, that is two plus में three, then three raise to the power D three raise to the power N by में D three, that is three plus two.
D four raise to the power D four plus में वन। कहते हैं कि जो ये प्रोडक्ट है और अब हमें उल्टा करना है, यानी एन बाई डी वन लेना है, that is जो सिक्स है, सिक्स की power n by D one that is six plus में डी वन, डी वन कितना है वन, ठीक है। Then क्या हो गया next n by D two, n by D two हो गया थ्री, थ्री की power n by D two that is three plus में कितना हो गया है this is D to यानी पाँच। तो आप देख सकते हो छह की पावर सात ही आ रही है और तीन की पावर पाँच। सेम आप चेक करोगे दो की पावर दो प्लस तीन आ रही है और वन की पावर वन प्लस छः। तो आप इनको प्रोडक्ट करो या फिर इनको प्रोडक्ट करो, आंसर क्या आने वाला है, सेम आने वाला है। तो हमने डी आईज की जगह रिप्लेस कर दिया किससे, एन बाई डी से, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्ट है वो हमें पता है कि सेम आएगी, जस्ट ऑर्डर चेंज हो रहा है और कुछ भी दिक्कत नहीं है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं प्रोडक्ट, ठीक है, इसको अलग अलग कर दो, मतलब इसको हमने लिख दिया n by D one raise to the power n by D one plus D one, ठीक है, इनटू में लिख दिया n by D two raise to the power n by D two plus D two, ठीक है, and so n by D K raise to the power n by D K plus में कितना लिख दिया डी के, ठीक है, ये हमने लिख दिया। अब देखो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एन की पावर एन बाय ये हो जाएगा एन की power n by D one plus D one by में डी वन की पावर कितनी हो जाएगी डी वन इंटू नेक्स्ट हो जाएगा एन की power n by D two plus D two divided by D two की पावर कितनी हो जाएगी, यहाँ हो जाएगा n by D one plus D one आएगा यहाँ, और डी टू की पावर होगी n by D two plus D two, ठीक है, एंड सो एन की power n by D K plus D K upon में क्या हो गया डी के की पावर कितनी हो जाएगी एन बाई डी के प्लस में कितना हो जाएगा डी के, ठीक है। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एन की पावर डी वन यहाँ से निकाल ली, एन की पावर डी टू यहाँ से निकाल ली, एन की पावर डी के यहाँ से निकाल ली। So this is equal to n की power D one into N की power D two and so on n की पावर कितनी होगी डी के। अब डी वन की पावर डी वन निकाल ली, डी वन की power D two, D one और डी के की पावर डी के, यानी बाय में हो गया डी वन की power D one, D two की power D two and so D K की पावर डी के, ठीक है। बच क्या जाएगा एन बाय में डी वन की power n by D one बच जाएगा, ठीक है। जस्ट कैलकुलेशन है, सोल्व करोगे अपने आप समझ आ जाएगा। एन बाई डी टू की power D two and so on n by D K की पावर कितनी आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी this is equal to ये हो जाएगी कुछ डी के, ठीक है। और ये हो जाएगा एन बाय डी वन जो है, ये even n by D one ही आएगा, ठीक है, क्योंकि जो डी वन है वो निकाल चुके हैं, तो डी वन की power n by D one बच गया, और ये एन बाई डी टू बच गया, और ये कितना बच गया एन बाई डी के। तो देखो एन बेस सेम है, मल्टीप्लीकेशन है, पावर ऐड हो जाएगी, यानी एन की पावर तो हो गई D one plus D two plus D K, ठीक है। इनटू में, इनटू में क्या बच गया, N by D one, N by D one की power N by D one, ठीक है, इनटू में N by D two raise to the power N by D two and so on, क्या बच गया है, N by D K raise to the power N by D K, और डिवाइडेड बाय बच गया है D one raise to the power D one into D two raise to the power D two and so on D K raise to the power D K. फिर से एग्जाम्पल पे समझते हैं। आपका था वन टू थ्री सिक्स, ये डी आईज थे, एन बाई डी आईज थे सिक्स थ्री टू वन। कहते हैं कि एन बाई डी वन की power N by D one, यानी सिक्स का सिक्स, थ्री का क्यूब, टू का स्क्वायर और वन की पावर वन। या फिर कहते हैं कि डी वन की पावर डी वन, यानी वन की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री और सिक्स की पावर सिक्स। आंसर क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। डी वन की पावर डी वन करो या एन बाई डी वन की power N by D one करो, सेम आ रहा है, यानी कट गया। Same N by D two की पावर एन बाई डी टू करो या डी टू की पावर डी टू करो, कट गया। सेम ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, कैंसिल आउट। तो आंसर आ जाएगा N of D one plus में डी टू प्लस में डी के। अब D one D two D K क्या थे, सारे के सारे डिवाइजर्स, किसके, एन के। और सिग्मा एन क्या होता है, जितने भी डिवाइजर्स हैं उन सबका सम। तो सिग्मा एन क्या बनेगा, D one plus D two plus में डी के। तो आंसर कितना आ जाएगा, N raise to the power sigma N, ठीक है, यही हमें प्रूव करना था। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है, कह रहे कि show that N raise to the power minus K sigma of K N this is equal to sigma minus K N. Sigma K N का मतलब क्या होता है, जो डिवाइजर्स हैं उसकी पावर्स आपको के करनी है। नोट यहाँ पर ये है, जो के है वो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, ठीक है, मतलब सभी की पावर्स आपको के करनी है और उन सबको ऐड करना है। फॉर एग्जाम्पल वापस सिक्स पर आते हैं, मान लो सिग्मा सिक्स और यहाँ के हमने रख दिया सपोज टू, ठीक है, तो ये क्या बनेगा, कहते हैं जितने भी डिवाइजर हैं, डिवाइजर हो गए वन टू थ्री सिक्स, कहते हैं कि जितनी पावर जो के है ना वो कर दो, यानी के मतलब वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर और सिक्स का स्क्वायर, कहते हैं कि सबको ऐड कर दो, ऐड कर दिया।
तो ये आंसर आ जाएगा किसका? सिक्स का, किसके अंडर? सिग्मा टू के अंडर। ठीक है, अगर यहाँ इन जनरल के हो तो ये के आ जाएगी सभी की पावर्स। तो अगर हम वन पावर करें तो ये वन की पावर वन वन, तो ये टू की पावर वन, थ्री की पावर वन, सिक्स की पावर वन, यानी डिवाइजर का सम आ जाएगा। यानी अगर आप के को वन रख रहे हो तो जो सिग्मा के जो है this is nothing but sigma he function है। ठीक है, ये दोनों चीजें क्या हो जाएंगी? सेम। ठीक है, अब हमें ये प्रूव करना है कि n raise to the power minus k sigma n this is equal to sigma of minus k raise to the power n. सबसे पहले सिग्मा के एन, ठीक है, मान लिया टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर फिर से क्या है के, नाम दे दिया फिर से डी वन डी टू और क्या नाम दे दिया डी के। ठीक है, डी के के यूज कर लिया है तो यहाँ सपोज are, तो ये टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर हमने मान लिए आर है। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, इसका मीनिंग होता है कि सभी डिवाइजर्स की पावर जितनी चाहिए, कितनी चाहिए, के चाहिए, तो वो सबकी पावर्स कर दो और उनको ऐड कर दो। यानी डी वन की पावर के, डी टू की पावर के, डी थ्री की पावर के एंड सोन क्या हो जाएगा, डी आर की पावर कितनी हो जाएगी, के हो जाएगी। ठीक है, लेकिन हमें पता है कि ये जो चीज है इसके बराबर भी आएगी एन बाय डी वन की पावर के वन, ठीक है, एन बाय डी की पावर के टू, ठीक है, then N by D three की पावर के, सेम वही logic, and so N by जो यहाँ आएगा D one, D two, D three और ये हो जाएगा डी आर की पावर के। ठीक है, आप देख सकते हो कि एन की पावर के कॉमन आ गया, बच गया क्या, वन बाय डी वन की power k plus one by D two की power k plus one by D three की पावर के एंड सो कितना बच गया, वन बाय डी आर की पावर के। ठीक है, तो ये बच गया एन के और ये हो जाएगा डी वन की power minus k plus D two की power minus k plus D three की power minus k plus and so D R की पावर क्या हो जाएगा, माइनस के। यानी जो एन के डिवाइजर्स है उन सभी की पावर माइनस के की हो रही है, उन सभी को क्या कर रहे हैं, ऐड। यानी this is nothing but sigma minus k of किसका है, एन का, और इनटू में क्या हो गया, n raise to the power k, this is equal to sigma k n. तो एन की पावर के को बस इस साइड ले आओ तो ये हो जाएगा n raise to the power minus k, this is equal to into में sigma k n, this is equal to sigma minus k n. यहाँ जो के है वो रियल नंबर हो सकता है, तो अगर के की वैल्यू टू है तो यहाँ जो है माइनस टू लोगे, डिफाइंड होगा, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब इस केस में रियल नंबर भी चलेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल क्या कह रहे हैं, if n is a power of two, if n is a power of two, Then prove that then prove that sigma n is odd ठीक है? सिग्मा एन is odd वैसे तो हमने एक थ्योरम की थी कि तो क्या कह रहे हैं, अगर एन दो की पावर्स में लिखा जा रहा है, जैसे दो, चार, छह सॉरी छह नहीं, आठ, ठीक है? आठ के बाद सोलह, ठीक है, सोलह के बाद बत्तीस, चौसठ, कहते हैं कि अगर नंबर दो की पावर्स में लिखा जा रहा है तो हमें प्रूव करना है जो इसके डिवाइजर्स का सम होना चाहिए, वो कितना होना चाहिए, ओड होना चाहिए, ठीक है। तो एन जो है टू की पावर्स में लिखा जा रहा है, मान लो टू की पावर क्या है, के, के की वैल्यू ऑब्वियस से ज़ीरो भी हो सकती है क्योंकि वन जो है वो भी टू की पावर में लिखा जाता है, और सिग्मा वन हमें पता है कि वन आता है तो आंसर क्या होता है, ओड, तो k is greater than equal to क्या है, ज़ीरो, ठीक है। हमें सिग्मा एन निकालना है तो इसके हमें डिवाइजर पता है टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू से लेकर के कितने हैं, टू की पावर के, ये इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर हैं। आपको क्या निकालना है, सिग्मा एन निकालना है, तो सिग्मा एन हमें पता है कि डिवाइजर्स का क्या होता है, सम, तो डिवाइजर का सम कर दिया। अगेन जीपी वन की कॉमन रेशियो टू आ गया, तो फॉर्मूला होता था ए इंटू में r raise to the power total number of terms that is two raise to the power k plus one minus one by में r minus one that is two minus one. Answer आ गया two raise to the power कितना आ गया, के प्लस वन माइनस में वन। ऑब्वियस है कि ये नंबर क्या है, ओड, यानी सिग्मा एन जो है वो क्या बन गया है, ओड, ठीक है, तो सिग्मा एन ओड आ गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है prove that product of two distinct odd primes can't be a perfect square. कहते हैं कि एक नंबर ले लो जो दो ओड प्राइम्स की प्रोडक्ट में हो, तो एक प्राइम मान लिया पी है और एक क्या है क्यू। कह रहे हैं कि दोनों आपको प्राइम कैसे लेने हैं, डिफरेंट लेने हैं। कहते हैं कि ये परफेक्ट, ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता था, या दो परफेक्ट स्क्वायर क्या होता था, परफेक्ट स्क्वायर जो अपने डिवाइजर्स के ही सम में लिखा जाए, ठीक है, लेकिन वो खुद छोड़ करके, जैसे कि हमने कहा था कि जैसे छः है, छः के जो डिवाइजर्स आ रहे थे वो आ गए थे वन टू और थ्री, खुद छोड़ना है मतलब छः छोड़ना है और इनका सम देखना है, वो छः के ही बराबर आ जाए तो छः जो है वो क्या बन जाएगा, परफेक्ट नंबर। और परफेक्ट नंबर हमने पहले भी लेक्चर में बताया था, उसकी जब आप सिग्मा फंक्शन के अंडर इमेज निकालोगे वो उसकी दो गुनी आएगी। तो ये मान लिया हमने, उल्टा मान लिया, हमें प्रूव करना है कि ये परफेक्ट नंबर नहीं आना चाहिए, तो हम परफेक्ट, परफेक्ट यहाँ परफेक्ट नंबर आएगा, not square, perfect number. तो हमने मान लिया कि नंबर क्या आ रहा है, परफेक्ट नंबर आ रहा है, यानी इसकी जो इमेज है सिग्मा फंक्शन के अंडर वो इसकी क्या आ रही है, दो गुनी। अब इसके डिवाइजर्स निकालो, इसके डिवाइजर होंगे वन पी क्यू या फिर पी क्यू। तो सिग्मा एन, सिग्मा एन कितना बनेगा, one plus P plus Q plus P Q, this is equal to two N that is two P Q.
इन सबको उधर ले जाओ, यानी P Q minus P minus Q minus one this is equal to zero ठीक है, इसमें से पी कॉमन आ जाएगा, क्यू माइनस वन बनेगा, माइनस में ये क्यू प्लस वन होगा, हमें क्यू माइनस वन चाहिए तो हमने क्या कर दिया, प्लस वन ऐड कर दिया और वन हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो ये क्या बन जाएगा, this is equal to P Q minus one, minus common आ गया, क्यू माइनस वन और ये माइनस टू हो जाएंगे, इसको उधर ले जाओ तो ये बन जाएगा पी माइनस वन इंटू में Q minus one is equal to two. ठीक है, ये भी ओड प्राइम है, ये भी ओड प्राइम है, यानी मिनिमम वैल्यू इसकी तीन है। ठीक है, तो तीन माइनस एक यानी ये क्या है, मिनिमम वैल्यू दो है, यानी ये दोनों ही क्या है, पॉजिटिव है। अब दो पॉजिटिव नेचुरल नंबर की प्रोडक्ट दो तभी आ सकती है जब एक वन हो दूसरा टू हो, या फिर पहले वाला टू हो दूसरे वाला क्या हो, वन हो। पहला केस, अगर p minus one one हो जाए और q minus में वन क्या हो जाए, टू, इसका मतलब p क्या हो जाएगा, टू। लेकिन क्या दिया हुआ है कि जो p है वो ओड प्राइम है, यानी ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट केस में अगर p minus one two हो जाए, q minus one one हो जाए, ठीक है, तो q की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू। अगेन कॉन्ट्राडिक्शन आ गई, यानी जो हम चीज़, जो हमने जो चीज़ मानी थी वो चीज़ गलत है। इसका मतलब जो ये नंबर है वो परफेक्ट नंबर नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये थे एग्जाम्पल्स जो कि 5.2 एक्सरसाइज से रिलेटेड थे। एक एग्जाम्पल और रह गया, एग्जाम्पल नंबर सेवन, वो नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर करेंगे। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you.